नमस्कार A to Z dishes Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मकाई के आटे की रोटी। अब ये जो रोटी है ना, बच्चे हो या बड़े, सभी को खाना पसंद तो आती है, पर क्या होता है ना कि इसमें डर रहता है कि जब इसे हम बेलेंगे तो टूटेगी, पर आज ऐसा कुछ भी नहीं होगा। चलिए बता देती हूँ कैसे बनानी है। एक बर्तन में आपको ले लेना है मकाई का आटा। तो मैंने यहाँ पर दो कप मकाई का आटा लिया है। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार और अजवाइन मैं डाल रही हूँ चौथाई चम्मच जितनी हाथों से मसल कर। इससे काफ़ी अच्छा स्वाद आता है, पर आप चाहे तो अजवाइन की जगह पर जीरा भी डाल सकते हैं या दोनों में से कुछ भी नहीं। अच्छे से मकाई के आटे के अंदर इन सभी चीज़ों को मिला लीजिए। उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है और आटा गूंदना है। तो ये जो मकई के आटे की रोटी होती है ना, इसके लिए जो आटा गूंदते हैं ना, जैसे हम रोटियों के लिए आटा गूंदते हैं तो वो पूरा एक साथ हो जाता है, पर ये जो मकई का आटा है ऐसा नहीं होगा। इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना पड़ेगा और ये आटे को आपको एक साथ इकट्ठा करना पड़ेगा। देखिए कुछ इस तरह से, ये पूरा नहीं बंधता है, जैसे गेहूँ का आटा हो जाता है वैसे ये नहीं होगा, बस इस तरह से हो जाएगा। तो इसमें से आपको एक बड़ी सी लोई ले लेनी है, इसके ऊपर आपको छिड़कना है सूखा गेहूँ का आटा। देखिए बस हल्का हल्का सूखा गेहूँ का आटा छिड़क लेना और इस तरह से हल्का सा दबाने के बाद अब आपको ये इसे उठाना नहीं है, ये रोटी को आपको उठाकर बेलना नहीं है, चकले को इस तरह से गोल गोल घुमाते जाना और इसे बेलना है। अब देखो ये रोटी नहीं है, ये मकाई के आटे की रोटी है, तो इसे ज़्यादा पतला करने की कोशिश नहीं करना, थोड़ा सा मोटा ही रखना। तवे पर आपको तेल डाल देना है, जैसे ही वो गर्म हो जाए तो आपको ये रोटी डाल देनी है। ऊपर से थोड़ा सा जिससे आप सेक रहे हैं ना उस तरह से निशान कर लेना ताकि अंदर तक ये अच्छे से पके। फिर थोड़ा सा तेल या फिर घी या मक्खन जो आपको पसंद है वो लगाकर इसे अच्छे से पलटते जाना और इसे सेकते जाना। सच बता रही हूँ, अगर इस तरीके से बनाई तो आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है कुछ पॉलीथिन की इसे बेलने के लिए, या फिर ये टूटेगी भी नहीं। तो बनकर तैयार है। अब आप चाहे तो इसे कोई भी सब्जी के साथ ले, अचार या दही के साथ ज़रूर ट्राई करना, बहुत मज़ेदार लगता है। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.